हेलो नमस्ते, स्वागत है आप लोग को मेरे चैनल में। मेरा नाम है स्वागत और आप देख रहे हैं Market Place. तो आज एक बहुत ही बढ़िया ट्रेड एग्जीक्यूशन हुआ था जो कि डाउन साइड की तरफ था। हम लोग पहले भी प्लान किए थे कि हम लोग पिछले एनालिसिस वीडियो में कि हम लोग डाउन की तरफ थोड़ा एग्रेसिवली ट्रेड करेंगे, बाइंग की तरफ कम लॉट के साथ छोटा सा ट्रेड करेंगे। जैसे बाइंग की तरफ यहाँ पे मार्केट ओपन हुआ था तो यहाँ पे सपोर्ट लिया, तो यहाँ पे एक स्विंग के आसपास एक छोटा सा ट्रेड किए थे। सेलिंग में क्यों इंटरेस्टेड थे, उसके पीछे रीजन था स्टॉप लॉस हंटिंग, क्योंकि अभी बहुत बड़ा स्टॉप लॉस मार्केट का पेंडिंग था। जैसे अभी ये bank Nifty का चार्ट है, यहाँ पे बहुत बड़ा स्टॉप लॉस पेंडिंग था। अगर मैं बताऊं तो बहुत दिनों से मैं बोल रहा था मार्केट ने क्या कर रहा है, यहाँ से सीधा ये बाइंग में कंटिन्यू कर रहा है और ये जो जगह है पर्टिकुलरली इसी जगह से मार्केट गैप अप ओपन होने के बाद कंटिन्यू इसके ऊपर सस्टेन कर रहा है। यहाँ पे एक बहुत बड़ा स्टॉप लॉस पेंडिंग है जिसको मार्केट ने खाने आ सकता है और अगर आएगा तो हम लोग सेलिंग के साइड में इंटरेस्टेड रहेंगे। कल लाइव एनालिसिस वीडियो में मैं आपको क्लियरली बताता था और लाइव ट्रेड में दस बज के पाँच मिनट में जाके इजीली देख सकते हो, हम लोग डाउन का ट्रेड प्लान किए थे। अभी नेक्स्ट कल के लिए क्या प्लान रहेगा, कल कैसे ट्रेड एग्जीक्यूशन करेंगे, अभी उस बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो नॉर्मली अगर आप एक सेकंड में डे टाइम फ्रेम में जाके देखोगे ना, वहाँ पे बहुत सारा सिनेरियो आपको देखने को मिलेगा। डे टाइम फ्रेम में क्या होता है, जब जब रेड कैंडल क्रिएट होता है तो मार्केट सेलिंग में जाता है। यहाँ पे रेड कैंडल क्रिएट हुआ मार्केट सेलिंग में, रेड कैंडल क्या हुआ क्रिएट हुआ गैप डाउन मार्केट सेलिंग में, रेड कैंडल क्रिएट हुआ गैप डाउन मार्केट सेलिंग में। क्या हो सकता है, नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि चांसेस ये है कि 48,000 का जो जोन है, यहाँ पे अगर आप देखोगे 48,000 का जोन पर्टिकुलरली यहाँ पे है, 48,000 का जोन के आसपास मार्केट का एक सपोर्ट है जो कि यहाँ पे मार्केट आएगा। बहुत बार यहाँ से रिजेक्शन लिया है 48,000 के पास, यहाँ पे टाइम भी बिताया है, यहाँ पे भी टाइम बिताया, रिजेक्शन लिया, फिर ब्रेक किया है। तो यहाँ पे चांसेस ज़्यादातर है क्योंकि इलेक्शन का रिजल्ट दो तीन दिन तीन तीन चार तारीख को आने वाला है। तो मार्केट अगर सेंटीमेंट पॉजिटिव रहना चाहिए तो फिर मार्केट को यहाँ तक तो आना चाहिए, जो कि है 48,500 में अभी है। अगर कल 500 के नीचे मार्केट आना चालू किया, 15 मिनट में कोई भी कैंडल क्लोज दिया, तो हमारा यही टारगेट रहने वाला है 48,000 के आसपास। इसके बाद हम लोग बेरिश में नहीं जाएंगे। अगर 48,000 के बाद आके यहाँ पे सपोर्ट लेने का मार्केट ट्राई कर रहा है इसी पर्टिकुलर जगह में, तो हम लोग बाइंग की तरफ फिर से एंट्री करेंगे। पर तुरंत ही ओपन होने से हम बाइंग की तरफ नहीं जाएंगे। जैसे मैं रेगुलर बोल रहा हूँ, जहां जहां रेड कैंडल है मार्केट सेलिंग में आए तो हम वेट करेंगे कि 500 के नीचे निकल रहा है कि नहीं निकल रहा है। ये क्लियर हो गया। अभी 15 मिनट में जाएंगे, थोड़ा और अच्छे से समझेंगे एक्चुअली में आपको क्या करना है। जैसे 15 मिनट टाइम फ्रेम में हम लोग आ गए, अभी इसमें क्या सेंटिमेंट रहने वाला है। अभी जैसे क्लोज हुआ है 48,500 के आसपास, तो हमारा जो टारगेट रहेगा 48,000 का, यहाँ पे 48,000 के पास मार्केट अगर आएगा तो हम लोग तुरंत एक बाइंग का प्लान करेंगे। पर्टिकुलर कौन सा जगह में, इसी जगह में 48,000 के आसपास मार्केट ने अगर आया, अगर गैप डाउन ओपन हुआ सीधा 48,000, then अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है then फिर 48,000 को टारगेट नहीं रखेंगे, वो रखेंगे 48,500 कि इस पर्टिकुलर जगह से मार्केट सस्टेन करके ऊपर जा रहा है या इसके नीचे क्लोज दे रहा है। इसके नीचे क्लोज दिया तो डाउन की तरफ, अगर यहाँ पे आके सस्टेन कर रहा है 48,500 के आसपास, then हम लोग बाइंग की तरफ कंसिडर करेंगे। क्लियर हो गया bank Nifty का। अभी चलेंगे Nifty 50 में क्या सेंटीमेंट रहने वाला है, जो कि कल इसका एक्सपायरी भी होने वाला है, जो कि और मजेदार होगा।
जैसे Nifty फिफ्टी हम चार्ट ओपन कर दिया, अभी डे टाइम फ्रेम में सीधा जाके देखेंगे क्या सेंटीमेंट है। Nifty फिफ्टी में डे टाइम फ्रेम में मार्केट ने किया क्या, 22,800 का जो सपोर्ट था इसको ब्रेक कर दिया है। देखो बहुत टाइम से एक सपोर्ट लेवल था 22,800, इसको भी ब्रेक किया है। तो नेक्स्ट टारगेट क्या होना चाहिए? नेक्स्ट टारगेट सिंपल चीज है 22,500 होना चाहिए, जो कि पर्टिकुलर इसी जोन में आना चाहिए। अगर ये गैप डाउन होता है तो हम लोग का तुरंत सेलिंग का अगर प्लान रहेगा तो हमारा मेन सपोर्ट क्या रहने वाला है, जो कि 22,500। इसके बाद हम लोग बड़ा सेलिंग का मूव कैप्चर करने के लिए सोच सकते हैं। अगर 22,500 के नीचे मार्केट ने आना चालू कर दिया तो, नहीं आया तो क्या करेंगे वो अभी दिखाता हूँ। हम लोग चलेंगे अभी 15 मिनट टाइम फ्रेम में, यहाँ पे देखेंगे 500 का जो लेवल है 22,500 का लेवल जो कि है यहाँ पे पर्टिकुलर इसी जगह में, अगर मार्केट ने हल्का सा गैप डाउन ओपन होता है, हल्का सा गैप डाउन ओपन होता है और मार्केट सपोर्ट लेने कहाँ आ सकता है, जो कि है फोर 22,500। अगर मार्केट ने गैप अप ओपन हुआ then क्या करना है, अगर मार्केट ने गैप अप ओपन हुआ तो आज जहां पे मार्केट क्लोज दिया है इस जगह में पर्टिकुलरली बहुत टाइम मार्केट ने सपोर्ट लिया है, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस फेस किया था, then market ने रैली किया था और पर्टिकुलर उसी जगह में ही मार्केट ने क्लोज दिया है। आज भी इसी जगह में सपोर्ट लिया है, आज भी इस जगह में सपोर्ट लिया है। गैप अप ओपन होगा, ट्रेड नहीं करेंगे, मार्केट आएगा पर्टिकुलर इसी जगह में सपोर्ट लेगा 22,700, then buying का प्लान करेंगे। या अगर गैप डाउन ओपन हुआ और मार्केट इसी जगह में रिजेक्शन लेके नीचे की तरफ आएगा then हम लोग टारगेट करेंगे 22,500। तो अगर गैप डाउन ओपन होके तुरंत ही मार्केट ऊपर निकलने चला जाता है तो फिर हम ट्रेड नहीं करेंगे, क्योंकि हमको एक रिटेस्ट कैंडल हमेशा चाहिए 700 के ऊपर। अगर मार्केट रिटेस्ट करेगा तो बाइंग, अगर 700 को फेल करेगा 15 मिनट का कोई भी कैंडल इसके नीचे क्लोज देगा then retest करेगा, then next target हमारा डाउन की तरफ 22,500। ये फोकस में रखना है आपको Nifty फिफ्टी में। I hope आपको ये पसंद आया होगा, अगर पसंद आया होगा तो लाइक कर देना। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है ये जो लाइव ट्रेड हम लोग कैप्चर करते हैं, अगर मैं ऑन हेड करके दिखाऊंगा आपको, बहुत सारा लाइव ट्रेड हम लोग कैप्चर करते हैं यहाँ पे देखो हर दिन का। अगर आपको उसको ज्वाइन होना है, जैसे हर दिन का ट्रेड यहीं पे लगा रहता है, तो टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां पे आप जाके इजीली ज्वाइन हो सकते हो। फ्री में मैं वहां पे लिंक डाल देता हूँ कि कौन सा चैनल में किधर आने वाला हो लाइव स्ट्रीम, आप ज्वाइन होके ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं।